एक समय की बात है, एक बहुत ही कंजूस व्यक्ति था। उस व्यक्ति का नाम दानचंद था। उसके पास धन तो बहुत था, परंतु उसने कभी किसी को दान नहीं किया था। उसने प्रण ले रखा था कि जीवन में कभी किसी को कुछ भी दान नहीं करना है। उसके घर से कुछ किलोमीटर दूर गंगा नदी बहती थी, परंतु वह कभी गंगा स्नान करने नहीं गया, क्योंकि गंगा स्नान करने के बाद पंडे पुजारियों को कुछ दान दक्षिणा देनी होती है। गंगा स्नान के बाद दान करना पड़ेगा, इसी डर से वह कभी गंगा स्नान करने ही नहीं गया। उसकी पत्नी उसे दान पुण्य करने के लिए कहती थी, परंतु वह कहता था,
इतनी बड़ी दुनिया में हमारा छोटा सा दान करने से क्या होगा?
एक दिन उसकी पत्नी ने कहा,
अब तो आपका बुढ़ापा आ गया, आप दान पुण्य तो कुछ करते नहीं, कम से कम एक बार जाकर गंगा स्नान ही कराओ।
पत्नी की बात मानकर उसने गंगा स्नान करने की हामी भरी। उसके घर से गंगा नदी बारह किलोमीटर दूर थी। रास्ते में कहीं पैसा खर्च ना हो जाए, इसलिए वह बारह किलोमीटर पैदल ही चला गया। जब दानचंद गंगा नदी के किनारे पहुंचा तो उसको लगा कि घाट पर जाएंगे तो पंडित दान दक्षिणा मांगेंगे, इसलिए वह स्नान करने मुर्दा घाट चला गया। मुर्दा घाट बिल्कुल सुनसान था। उसने इधर उधर देखा, दूर दूर तक कोई नहीं था। उसने जल्दी से गंगा जी में एक डुबकी लगाई। भगवान जो घट घट के वासी हैं, वह उसे यह सब करता देख रहे थे। भगवान को एक मजाक सूझी। भगवान वहां पर एक पंडित का रूप बनाकर प्रकट हो गए। जैसे ही दानचंद डुबकी लगाकर बाहर निकला, पंडित रूपी भगवान बोले,
यजमान की जय हो।
पंडित को देखते ही दानचंद कांप गया। वह बोला,
यह तो हद हो गई, यह पंडा तो मुर्दा घाट पर भी आ गया।
पंडित ने बताया
कि मैं एक संतोषी ब्राह्मण हूं और एकांत में यहां मुर्दा घाट पर ही पड़ा रहता हूं। यहां पर कभी-कभी आपके जैसा कोई यजमान आ जाता है और मेरा साल भर का इंतजाम इकट्ठे ही कर देता है। आज आप आए हैं, आपको मेरा एक वर्ष का इंतजाम करना है। मैं इतना दान नहीं कर सकता। दान तो अपनी श्रद्धा के ऊपर होता है, इसलिए आप छह महीनों का इंतजाम कर दो। मैं छह महीनों का इंतजाम भी नहीं कर सकता। तो तीन महीने? नहीं, एक महीने का ही कर दो। मैं एक महीने का तो क्या, मैं एक दिन का भी इंतजाम नहीं कर सकता। अब पंडित ने कहा, आपको कुछ ना कुछ तो दान करना ही पड़ेगा, नहीं तो हम आपको जल से निकलने नहीं देंगे। थक हार कर दानचंद बोला, एक आने का दान करूंगा, वह भी उधार। मेरे पास अभी तो नहीं है, इसलिए मेरे घर आकर एक आना ले जाना।
पंडित ने दानचंद को एक आना दान करने का संकल्प दिलवा दिया।
दानचंद ने सोचा,
मेरा घर तो यहां से बारह किलोमीटर दूर, यह पंडित एक एक आने के लिए इतनी दूर थोड़ी आएगा।
इसीलिए वह संकल्प लेकर अपने घर आ गया। घर पहुंचते पहुंचते शाम हो गई थी। वह इतनी दूर चलकर आया था, इसलिए थक गया था। वह सोने ही जा रहा था, तभी उसके दरवाजे पर उस पंडित ने दस्तक दी। पंडित बोले, पत्नी ने दरवाजा खोला।
यजमान की जय की।
वह पंडित को देखकर लौटी और दानचंद से पूछा।
क्या किसी पंडित को कुछ देने की कहकर आए हो? दानचंद बोला।
हाँ, मैंने एक पंडा को एक आना देने का संकल्प लिया है।
वह पंडित जी अपना एक आना लेने दरवाजे पर खड़े हैं।
दानचंद ने सोचा।
वो पंडित एक आने के लिए इतनी दूर आ गया।
दानचंद ने पत्नी से कहा।
जाकर उस पंडित से कह दो कि यजमान बीमार है, इसलिए तीन चार दिन बाद आए।
एक आने की ही तो बात है, दे क्यों नहीं देते?
मैं किसी को कुछ नहीं देने वाला। जाकर उससे कह दो कि यजमान बीमार है, इसलिए कुछ दिन बाद आए।
पत्नी ने दुखी जैसा मुंह बनाया और पंडित से बोली।
महाराज, मेरे पति आज इतनी दूर पैदल चलकर गए थे, इसलिए वे बहुत थक गए हैं और बीमार हैं, इसलिए आप तीन चार दिन बाद आना।
धन मिले या ना मिले, लेकिन वे हमारे यजमान हैं। यजमान बीमार है और पंडा चला जाए, ऐसा नहीं हो सकता। जब तक वह स्वस्थ नहीं हो जाते तब तक हम यहीं रहेंगे। हमारा यहाँ रहने का इंतजाम कर दो। हम यहीं पर प्रसाद बनाएंगे और यहीं पर भजन करेंगे और यहीं पर प्रसाद ग्रहण करेंगे।
पत्नी लौट कर गई और उसने दानचंद को सारी बात बताई।
कि वह पंडित कह रहा है जब तक आप ठीक नहीं हो जाते वह यही रहेंगे। इससे तो अच्छा उन्हें एक आना देकर रवाना करो।
एक आना क्या ऐसे ही आता है? मैं उस पंडित को कुछ नहीं देने वाला। तुम जाकर उस पंडित से कह दो कि यजमान मर गए।
ध्यानचंद को योग का अभ्यास था, इसलिए वह सांस रोककर पड़ गया। पत्नी गई और उसने रोकर पंडित से कहा
कि वो मर गए, अब तो जाओ।
अरे राम राम, यजमान चला गया। जब तक उसका अंतिम संस्कार ना हो जाए तब तक हम कैसे जा सकते हैं? तुम महिला कहां कहां फिरोगी? हम सारे गांव में यजमान के मरने की खबर किए देते हैं।
पंडित जी सारे गांव में खबर कर दी कि दानचंद जी मर गए। सारा गांव दानचंद के घर इकट्ठा हो गया। लेकिन दानचंद ऐसा विचित्र आदमी एक आना बचाने के लिए सांस रोके पड़ा था। गांव के लोगों ने दानचंद को मुर्दा समझ के बांध लिया। उसकी पत्नी सही में रोने लगी और रो रो कर बोली।
ये मरे नहीं हैं।
गांव वाले बोले,
बहन यह तो तुम्हारा मोह है।
बहन मोह है।
जाने वाला जाने वाला तो गया, इसलिए धीरज धीरज रखो।
जा तो गया। इसलिए रखो।
अरे किस बात का धीरज रखूं, ये मरे ही नहीं हैं।
गांव वाले दानचंद को बांधकर अंतिम संस्कार के लिए ले गए। पत्नी बेचारी रोती रह गई, लेकिन वह विचित्र आदमी इतना सब।
दानचंद से हम भी हार गए। ऐसा गजब का विचित्र आदमी हमने कहीं नहीं देखा।
एक आना बचाने के लिए यह आदमी बिना मरे मरा पड़ा है और चला जा रहा है।
जब दानचंद को लकड़ियों पर रख दिया गया और केवल अग्नि लगनी ही शेष थी, तब पंडित रूपी भगवान बोले
कि यह हमारे यजमान थे, हम इनकी मुक्ति के लिए इनके कान में कुछ मंत्र बोलेंगे।
भगवान उसके कान के पास मुंह लेकर गए और बोले,
मैं भगवान विष्णु हूं, मैं वैकुंठ से तुमसे नाता जोड़ने आया हूं।
दानचंद ने जैसे ही सुना कि भगवान बोल रहे हैं, उसने धीरे धीरे आंखें खोली।
ही उसने देखा कि यह तो पंडित है।
उसने फिर से आंखें बंद कर लीं। भगवान बोले,
हम हार गए, हम तुमसे कुछ नहीं लेंगे, तुम ही हमसे कुछ मांग लो।
दानचंद धीरे से बोला,
वह एक आना छोड़ दो बस।
पंडित रूपी भगवान तथास्तु कहकर वहां से चले गए और दानचंद आंखें खोलकर उठ बैठा।